हे गाइस, आज हम बनाने वाले हैं PCB Board. और गाइस अगर आपको PCB Board नहीं बनाना आता तो कोई बात नहीं है, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते तो आपको जो है पूरा प्रोसेस पता चल जाएगा किस तरह से PCB बनाई जाती है। कोई बहुत बड़ा खेल नहीं है इसका, आपको जो है दो से तीन चीज़ें चाहिए इसमें और आपकी जो PCB है वो बन के तैयार हो जाएगी, ठीक है। सिंपल आपको जो है क्या क्या चीज़ें चाहिए, चलिए मैं आपको सिंपल ये सबसे पहले बताता हूँ। आपको जो है एक PCB चाहिएगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉपर क्लेट बोर्ड, ठीक है। ये आपको प्लेन ही लेना है जिससे मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, ठीक है। अब आपको जितनी बड़ी से जितनी बड़ी PCB बनानी है उतना साइज आपको लेना है इसका। मेरे जो है मुझे छोटी सी PCB बनानी है तो मैं जो है इतना इसमें टुकड़ा काट लेता हूँ अभी, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या चाहिए आपको, दूसरी चीज़ बताता हूँ, इसको मैं इधर रखता हूँ। दूसरी चीज़ आपको चाहिए ये जो मैंने प्रिंट निकलवाए हैं वो, ठीक है। अगर आपको ये वाले प्रिंट नहीं मिलते तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जो है इसके लेआउट को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और इस पेपर के ऊपर प्रिंट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कौन से प्रिंटर से प्रिंट करना है और कौन से पेपर पे प्रिंट करना है, दोनों ही बात इसमें ध्यान रखना थोड़ी सी, ठीक है। इसलिए मैं आपको बोला था कि फुल डिटेल में वीडियो दूंगा, ठीक है। कुछ लोग इसमें नहीं बताते हैं और फिर जो है आपका आउट हो जाता है, फिर आप बोलते हैं कि भाई हुआ ही नहीं है तो चल ही नहीं रहा। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो मैंने प्रिंट दिया है ना, ये तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये जो आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो जो पेपर है ना गाइस, ये है एक तरह का जो फोटो पेपर होता है, जैसे कि आपने देखा होगा फोटो जिसके ऊपर निकलते हैं आपके फोटो पेपर, जिस पे आप देखा होगा सफेद से कलर का, आगे से गाइस वो ऐसा होता है, आगे से तो इसमें एक पन्नी सी चढ़ी होती है और पीछे से आप देखेंगे तो ये सिंपल होता है, ठीक है। अब आपको यही वाला पेपर लेना है। अगर आप इसमें सिंपल पेपर लेते हैं तो वो जो है काम नहीं करेगा, सबसे पहले मैं आप बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये लेने के बाद आपको जो है इस पर प्रिंट निकलवा दीजिए। प्रिंट कौन से प्रिंटर से निकलवाना है इसमें भी लॉजिक है, ठीक है। एक आता है गाइस जिसमें एक तो वो प्रिंटर होता है जिसमें जो है काफ़ी सारे जो इंक्स है वो लगी होती है, रेड ब्लू इधर से उधर, मतलब कि इंक जेट प्रिंटर जो है उसको बोला जाता है, वो जो है रंगीन फोटो को निकाल सकता है, ठीक है। आपको वो वाला नहीं लेना है, आपको ओनली वो लेना है जिस प्रिंटर से ओनली ब्लैक प्रिंट निकलता हो, ठीक है। आपको ये बात ध्यान रखनी है। अब आप ऐसा ना कर दें कि जो रंगीन वाला प्रिंटर है उस प्रिंटर से इस पे जो है कलर डलवा दें, उसके बाद ये काम नहीं करेगा। ओनली ये जो है लेजर जेट से ही काम करेगा। जैसे कि आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं, ये है लेजर जेट और ये दूसरा वाला है, ये है इंक जेट, ठीक है। आपको लेजर जेट से प्रिंट करवाना है, इंक जेट से बिल्कुल भी नहीं करवाना है, वरना आपकी PCB नहीं बनेगी, ठीक है। तो ये जो दोनों चीज़ें मैंने आपको कंफर्म कर दी है। इस तरह से जब आप इसको प्रिंट निकाल लेंगे, प्रिंट निकालने के बाद अब आपको ये सिंपल क्या करना है, अब आपको ये जो है फ्रंट के और बैक के दोनों ही मैं जो है डिजाइन नीचे दे दूंगा आपको, तो वो जो है जाके आप इसको सीधा बना सकते हैं, ठीक है। अब मैं इसको जो है थोड़ा साइड में रखता हूँ, इसके बारे में बताता हूँ। ये आपको PCB है, ये आपको डबल साइड की नहीं लेनी है, ठीक है। ये जो PCB है ऊपर ओनली आपको जो है सिंगल साइड बनानी है, तो आप जो है सिंगल साइड के लिए लें, डबल साइड के लिए बिल्कुल भी ना लें, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने सिंगल साइड ली है, देख सकते हैं यहाँ पे कॉपर जो है सिंगल साइड चढ़ा हुआ है और दूसरी साइड हमारा जो है कुछ भी नहीं है। तो सिंपल अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो है अपने साइज के अकॉर्डिंग ये काट लेनी है, ठीक है। यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको थोड़ी सी वॉश करनी है PCB, जिससे इसका जो है ये जो जो गंदा हो रहा है ना, ये जो थोड़ा साफ हो जाए और जिससे आपकी PCB जो है बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। चलिए मैं जो है इसको सबसे पहले साइज के अकॉर्डिंग काट लेता हूँ। इसका डायग्राम का आपको जो है सबसे पहले साइज देखना है, जो आपको लेआउट दिए मैंने, ठीक है, जितना बेसिक से आपको समझा रहा हूँ उतना ही बेसिक से आप इसको करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और अगर आप इसमें थोड़ा सा प्रोसेस मिस कर देते हैं तो आपकी जो PCB बन के तैयार नहीं होगी, फिर आप कमेंट करके जाएंगे भाई बनी नहीं हमारी। चलिए सबसे पहले मैं जो है एक बार इसको डायग्राम को यहाँ से काट लेता हूँ। तो सिंपल मैंने इस तरह से काट लिया है डायग्राम, ठीक है। तो आपको जो है ये सिंपल निकाल लेना है। अब ये इसका जो है कुछ भी काम नहीं रहा, ठीक है। चलिए मैं जो है इसको एक बार थोड़ा सा अच्छे से कर लेता हूँ जिससे हमारा जो है, ठीक है, तो यहाँ से जो है मैंने इसको सारा काट लिया है। और सिंपल आपको जो है थोड़ा सा इसमें गैप भी दे देना है जिससे आपके जो प्रिंट है वो कभी अगर बेकार भी होते हैं तो वो जो है बा, बाद में जो है इसकी साइड बच जाएगी, तो कोई दिक्कत नहीं होगी उससे, ठीक है। तो ये जो है सिंपल हमारा हो गया। तो इस तरह से आपको ये जो है निकाल लेना। निकालने के बाद अब आपको क्या करना है, सॉरी, ठीक है, अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो है जितनी आपकी PCB की साइज़ है ना, जितना इस डायग्राम का साइज़ है उस तरह उतनी बड़ी आपको PCB है थोड़े निकाल लेनी है, ठीक है। अभी जो आपको कट करनी है, ये कट किस तरह से कर सकते हैं आप यहाँ पे, या तो आप इससे जो है मशीन से कर सकते हैं, या आपके पास अगर आरी का ब्लेड हो उससे भी आप इसको कट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे आरी का ब्लेड है मेरे पास, अब मैं जो है इसको यहाँ से इस तरह से इस पर जो मैंने निशान लगा दिया, ठीक है। आपको इतनी बड़ी रखनी है, ठीक है। इतनी बड़ी रखने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे, तो मैंने जो है इस पे निशान लगा दिया। अब सिंपल मैं जो है इसको यहाँ से कट कर दूंगा और हमारी जो है इसको उसके बाद जो है वॉश करूंगा और उसके बाद जाके इसको प्रिंट करूंगा। पूरा प्रोसेस देखिएगा वीडियो में, ठीक है, सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा। चलिए मैं जो है इसको जल्दी से काट लेता हूँ। गाइज आप जो है इसको भूल से भी तोड़िएगा नहीं, अगर आप तोड़ते हैं तो ये जो है कहीं और से भी जा सकती है, टूट सकती है, तो आपका जो है बोर्ड ख़राब भी हो सकता है। तो आप जो है इसको तोड़े ना, आप जो है इसको जितना आपका कटे उतना ही काटें, आप इसको बिल्कुल एंड तक लेके जाएं। तो गाइस सिंपल हमारी जो है ये PCB यहाँ पे कट के तैयार हो गई है, ठीक है। अब आपको करना है, ये जो प्रिंट है आपका, ये इसको ऊपर इस तरह से रख के देखना है कि ये जो है ज़्यादा बड़ी तो नहीं कटी है और ना ही छोटी कटी है, ठीक है। अब आप इसको अगर इसमें इसको यहाँ पे इस, इस तरह से काटना चाहेंगे तो आप काट भी सकते हैं। मैं जो है इसको सिंपल यूं ही रखने वाला हूँ क्योंकि मैं जो है इसको बोल्ट से यहाँ से कस दूंगा, उससे क्या होगा कि हमारा जो circuit है वो इस तरह से खड़ा रहेगा। तो आप जो है थोड़ी सी गैप दे के आप छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं जो है इसको इतने ही बनाने वाला हूँ। तो ये जो है आपका यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब आपको ये जो circuit डायग्राम है ये आपको इधर रखना है, जो लेआउट है इसकी। अब आपको ये जो है थोड़ी सी वॉश करनी है। वॉश किस तरह से करनी है, थोड़ा हल्के हल्के हाथ से जो है आपको ये जो है वॉश करनी है। मैं आपको बता दूंगा साबुन लगा के इसके। गाइस ये जो है आपको किस तरह से वॉश करना है चलिए बताता हूँ मैं आपको। सिंपल आपको जो है ये यहाँ पे आपको साबुन लेनी है। साबुन लेने के बाद आपको ये जो है इसमें थोड़ा सा आपको भिगो के और इसके ऊपर आपको थोड़ी सी साबुन लगा देनी है, जिससे क्या होगा गाइस इस पर जो है जो ये ये जो इसके ऊपर गंदगी चिपकी हुई है वो जो है थोड़ी सी हट जाएगी और उसके बाद जो है आपको थोड़ा सा यहाँ से रब करके आपको इसे इसको जो है इस तरह से यहाँ पे ये जो है साफ़ कर लेना है। तो गाइज़ आपको जो है ये ज़्यादा तेज़ से साफ़ नहीं करना है, वरना इसकी जो है ये जो कॉपर की प्लेट है ये नीचे उतर जाएगी, फिर ये जो है PCB किसी भी काम की नहीं रहेगी। तो चलिए मैं जल्दी जल्दी से इसको एक बार वॉश कर ले रहा हूँ और फिर दिखाता हूँ आपको वीडियो पे। तो गाइस सिंपल हमारी PCB की जो गंदगी थी वो सारी निकल गई है। अब इसको सिंपल आपको जो है पानी से वॉश कर लेना है। तो सिंपल मैंने जो है ये पानी से वॉश कर लिया है यहाँ से और अब आप देख सकते हैं इसके इसमें जो है शाइनिंग भी आने लगी है। तो आपको जो है इस तरह से इस PCB को यहाँ से कर लेना है, जिस तरह से मैंने इसको कर दिया है। और अब आपको सिंपल इस पर जो है प्रिंट चिपकाना है, चलिए वो भी दिखाता हूँ आपको, वो आप किस तरह से कर सकते हैं। तो गाइस हमने जो है PCB को सिंपल कर लिया है वॉश और इस तरह से इसमें साइन आ रही है। अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल ये जो आपकी लेआउट थी जो कि आपने इनसे डाउनलोड करी थी, ये आपको किस तरह से चिपकानी है, जिधर से आपकी कॉपर प्लेट बोर्ड है उस तरह से आप जो है इसको इस तरह से चिपका दीजिए, ठीक है। अब किस तरह से लगानी है ये भी बताता हूँ, चलिए आपको। अब आपको जब आप इस तरह से कर देंगे, करने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल इसको जो है थोड़ा सा अच्छे से कर लेना है जिससे बीच बीच में से रहे ये, ठीक है। अब आपको अपनी जो है प्रेस लेनी है, ठीक है, आप कैसी भी ले सकते हैं इसको जो है हाई वोल्टेज पे करके उसके बाद आप जो है इसको इस तरह से जिस तरह से मैं कर रहा हूँ यहाँ पे पकड़ने के बाद उस तरह से आप जो है इसके ऊपर रखिए और यहाँ पे जो है थोड़ा थोड़ा सा हिलाते रहिए इसको, जिससे क्या होगा ये जो इसका जो जो हमारे पेपर पे जो प्रिंट लगा था वो है सारा का सारा छुटके हमारी PCB पे ऊपर लग जाएगा और सिंपल हमारी PCB वहाँ से बन के तैयार हो जाएगी। और उसके बाद जो है हमें इसमें थोड़े से और केमिकल का यूज़ करना है, वो भी कोई ज़्यादा बड़े केमिकल नहीं है, वो सिंपल आपको कहीं से भी मिल सकते हैं, वो ज़्यादातर घरों में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। अब आपको ये देख देर करने के बाद अब आपको जो है थोड़ा सा तो गाइज़ ये जो है आपको कम से कम पाँच से दस मिनट के अंदर तक ये करनी करते रहना है। इसके बाद इसका जो प्रिंट है वो सिंपल हमारी PCB के ऊपर आ जाएगा और हमें जो है इसको किस तरह से छुटाना है वो आगे मैं प्रोसेस बता दूँ। चलिए मैं जो है इसको वीडियो को इतने पॉज कर देता हूँ और उसके बाद दोबारा वीडियो पे आता हूँ मैं। तो गाइज़ लगभग मुझे जो है यहाँ पे पाँच मिनट हो गई है करते करते। चलिए मैं जो है इसको साइड में रखता हूँ। और अब आपको क्या करना है भाई, आपको जो है ये इस तरह से उठानी है। अगर ये गर्म होगी तो आपको जो है आप किसी कपड़े से भी उठा सकते हैं और ये जो है गर्म के गर्म आपको जो है इसका जो ये कागज़ है वो उतार देना है। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको आप किस तरह से उतारेंगे, ठीक है। तो गाइज़ मैं जो है इसको कपड़े की मदद से पकड़ लेता हूँ और पकड़ने के बाद सिंपल अब मैं जो है इसको इस तरह से करके और इसका जो कागज़ है जो इस पर लगा हुआ है वो सिंपल मैं धीरे धीरे इसको हटाता हूँ। तो गाइज़ आपको भी इसी तरह से हटाना है, ठीक है।
भूल से भी आप जो है गाइस जल्दबाजी में इसको जो है ना करें, वरना इसका जो प्रिंट है वो आपके कागज़ के ऊपर भी रह सकता है, तो इसलिए आपको जो है थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ उसी तरह से आपको करना है। तो गाइस देख सकते हैं कितना अच्छा प्रिंट इस पर आ गया है और सिंपल हमारा जो कागज़ है वो पूरा का पूरा प्रिंट छोड़ चुका है। तो गाइस इसलिए मैंने आपको बोला था कि आप जो है जब इसे ये प्लेट आपकी गर्म हो तो जल्दी जल्दी से कर दीजिएगा, वरना अगर ये प्लेट ठंडी हो जाती है तो गाइस ये जो प्रिंट है वो छुटने में टाइम लेता है, तो इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो हम, हम जो है इसको अलग फेंक देते हैं। अब हमारा जो है PCB यहाँ पे जो हमारा प्रिंट है वो सिंपल इस पर आ गया है। अब आपको क्या करना है गाइस, अब आपको इस पर भी मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो कॉपर है किस तरह से हटाना है और जो सिंपल ये जो लेआउट रह गई है वो किस तरह से आपको इसी पे ही रख देनी है। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। और इसके अब आपको ये जो है थोड़ी सी ठंडी होने देना है आपको, ठीक है। और गाइस भूल से भी काफ़ी काफ़ी सारी वीडियोस मैंने देखी हैं, वो क्या करते हैं जब कागज़ हटाते हैं तो उससे पहले ये जो है इस कागज़ को ये जो है पानी में डाल देते हैं और उसके बाद जो है छुटाते रहते हैं। तो क्या होता है इसके जो प्रिंट है वो अच्छे से इस पर नहीं छपते और वो जो है बाद में जाके वो फिर दिमाग ख़राब कर देते हैं। तो इसलिए गाइस आपको जो है ये इसी तरह से करना है जिस तरह से मैंने आपको बताया है। अगर आप दूसरी वीडियो देखते हैं तो मेरी गारंटी नहीं है उसमें कि क्या बता रहे हो, ठीक है। तो मैंने पूरा अच्छे से बता दिया है आपको। करने के बाद अब आपको जो है सिंपल अब मैं बताता हूँ आपको कौन कौन सी चीज़ें आपको लेनी है, लिक्विड में कौन से में डालना है आपको, ठीक है। तो गाइस अब आपको क्या चाहिए, अब आपको चाहिए ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड, जो कि आपको एक मेडिकल स्टोर के ऊपर आराम से मिल जाएगी। गाइस ये जो है सफ़ेद कलर की आती है हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ठीक है। ये जो है सफ़ेद कलर की आती है, आपने देखी भी होगी, आपने यूज़ भी की होगी घरों में, ठीक है। ये सफ़ेद कलर, ये हरी मेरे पास किस तरह से हो गई है, मैंने जब इसके केमिकल को एक दूसरे में मिक्स किया था तो इसमें से जब कॉपर छुटता है ना गाइज, तो वो जो है हरे रंग हरा रंग बना देता है उसका। तो ये वही है मेरे पास, ये बिल्कुल वही है। कभी आप सोचे कि यार ये तो कुछ और दिखा रहा है ग्रीन ग्रीन सा और हमारे पास व्हाइट है, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी काम करेगा। और गाइज जो आप घरों में एसिड यूज़ करते हैं, ठीक है, जो तेजाब आपके घरों में यूज़ होता है वो भी आप लेंगे। वो भी मैं जब आपकी जब इसको जो है अभी केमिकल में डुबाऊंगा तो वो जो है आपको किस तरह से डालना है, ये दो ही केमिकल यूज़ होंगे, कोई ज़्यादा केमिकल की ज़रूरत नहीं है। आप जो है इसको मात्र 20 से 30 रुपए के अंदर में इस PCB को बना सकते हैं और आगे जो है आपको लाइफ टाइम तक आप जोन सी PCB बनाना चाहे आप उसको बना सकते हैं, ठीक है। आप जब इसको लेके आ जाएं, ये मुश्किल से 20 से 30 रुपए की आ जाती है, ठीक है। एमआरपी इसके 30 रुपये लिखा हुआ है, तो आप इसको मेडिकल स्टोर पर से परचेज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। करने के बाद अब आपको जो है ये वाइट मिलेगी, किस तरह से डालना है अभी चलिए बताता हूँ मैं आपको। और गाइज एक ज़रूरी बात, आपको जो है ये जब प्रक्रिया होगी, यानी ये जो है जब ये सारी सारी चीज़ें जब आप करेंगे तो आपको जो है कोई इस तरह से एक प्लास्टिक का टुकड़ा ले लेना है, ठीक है। मैंने इसको कैन को काट दिया था तो इस तरह से मैंने इसमें रख दिया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो PCB है सिंपल इसमें अभी नहीं डालनी है, नहीं डालनी है, बिल्कुल नहीं डालेगा, ठीक है। अब आपको चलिए सबसे पहले आपको जो है वो आपका जो एसिड है, वो जो तेजाब है जो आपके घर में यूज़ होता है वो आपको लेना है। वो मैं चलिए दिखाता हूँ आपको कहाँ है। तो गाइज ये रहा मेरा एसिड जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने जो है इस बोतल में इसको डाल दिया है, ठीक है। तो अभी मैं चलिए दिखाता हूँ आपको कि किस तरह का होता है। गाइस एसिड ये जो है आपके घरों में भी यूज़ होता है। चलिए अब आपको क्या करना है गाइस, अब आपको ये जो PCB है ये इसमें पहले नहीं डालनी है, भूल से भी मत डालिएगा। मैंने काफ़ी सारी वीडियोस देखी हैं, उसमें पहले PCB को डाल देते हैं, उसके बाद जो है एसिड डालते हैं, तो क्या होता है वो सीधे को सीधा जो प्रिंट है ना इसका वो छुटा देता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, सिंपल आपको PCB सबसे पहले इधर रखनी है और जो एसिड है वो आपको यहाँ पे इस तरह से डाल देना है, ठीक है। और गाइज ये जो है बहुत ही बहुत ही ज़्यादा आप इसको सेफ्टी से करें तो अच्छी बात है, ठीक है, आप इसको सेफ्टी से ही करें। तो सिंपल मैंने जो है एसिड को इसमें डाल दिया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो PCB है अपनी, ये जो PCB है आपको इस तरह से इसमें डाल देनी है। एक मिनट, इसको डालने से पहले आपको जो है ये जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है ये भी आपको डालनी है इसमें। चलिए मैं जो है इसकी एक बार डिब्बी खोल देता हूँ, ढक्कन खोलता हूँ इसका। ये गाइज आपको सारी की सारी नहीं डालनी है इसमें, इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। ये आपको थोड़ी सी ही डालनी है। और तो मेरी ये जो है यहाँ से सिंपल ओपन हो गई है। आपको आप बिल्कुल भी इसके ऊपर ना डालें, इसको जो है इस इधर से डालें। तो देख सकते हैं आप कितनी डाल रहा हूँ मैं इसमें। और यहाँ पे जो है सिंपल मैंने डाल दिए। अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल इसको हटा देना है। अब आपको ये जो है कहीं बाहर ले जाके और इसको जो है इस तरह से इस तरह से करना है, ठीक है। जिससे क्या होगा, इसका जो प्रिंट है वो जो साइडों का प्रिंट कॉपर लगा हुआ है वो सारा हट जाएगा और जिधर जिसपे जिसके ऊपर पेपर लगा हुआ है वो सारा प्रिंट रह जाएगा। तो हमारी जो PCB है उससे बन के रेडी हो जाएगी। चलिए मैं इसको बाहर जाके करता हूँ, अभी फिलहाल कमरे में हूँ अपने, ठीक है। और इसमें जो थोड़ा सा धुआं भी निकलता है, तो आपको जो है कम से भी कम 20 से 25 मिनट करना है। और जब इसका रंग हट जाएगा, मतलब कि ये जो PCB के साइडों में ये जो कॉपर लगा हुआ है जब हट जाएगा तो हमारी सिंपल PCB बनके तैयार हो जाएगी। चलिए मैं जो है आपको दिखाता हूँ जल्दी जल्दी करके और उसके बाद चलते हैं हम बाहर। और गाइज जब आप इस प्रोसेस को करें तो गाइज आप जो है अपने हाथों में ग्लव्स भी पहन सकते हैं, क्योंकि ये जो एसिड है ये आपके हाथों पे भी लग सकता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए मैं जल्दी जल्दी से इसको कर देता हूँ सारे प्रोसेस को। तो इस तरह से गाइज आपको चलाना है, ये कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको चलाने में।
तो जब आप इसको करेंगे तो ये जो है धीरे धीरे ऑटोमेटिक आपको हटता हुआ दिखाई देगा। अभी सिंपल अभी हट नहीं रहा है, अभी पता चल जाएगी आपको।
और गाइज जब आप इसको इस प्रोसेस को करें तो उसके बाद जो है आपको अगर ये नहीं छूटता है तो ये जो है आपको थोड़ी सी और जो आपकी हाइड्रोजन पेरोक्साइड है वो आपको जो है घेर देनी है, ठीक है। थोड़ी थोड़ी सी आप इसको और भी घेर सकते हैं, जिससे क्या होगा गाइज ये जो है आपका जो इसका प्रिंट है वो जल्दी से छूट जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैंने जो है इसमें डाल दिया है सारा का सारा और दोबारा से मैं इस प्रोसेस को करता हूँ जल्दी जल्दी। तो गाइज देख सकते हैं आप यहाँ पे मेरी जो PCB है यहाँ से जो है इसमें कलर जो है छुटना स्टार्ट हो गया है, मतलब कि इसका जो कॉपर है वो साइड साइडों से छुटना स्टार्ट हो गया है। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको थोड़ा सा जूम करके। तो देख सकते हैं अभी इसमें जो है थोड़ा थोड़ा सा रह गया है। तो इस तरह से गाइज ये जो है धीरे धीरे छुटता छुटने लगता है ऑटोमेटिक कॉपर, ठीक है। तो पीछे से देख सकते हैं यहाँ पे इसमें जो ओनली प्रिंट प्रिंट दिखेगा आपको और बाकी जो साइडें हैं ये सारी खत्म होने वाली हैं। चलिए मैं जो है इसको जल्दी जल्दी से और भी करता हूँ, वीडियो को थोड़ा सा इसमें फास्ट कर देता हूँ।
देख सकते हैं इसमें से जो है सारा का सारा सिंपल ये हट गया है कॉपर जो इसका था। चलिए दिखाता हूँ मैं आपको थोड़ा जूम करके इस पर। तो देख सकते हैं सारा का सारा कॉपर इसमें से निकल गया है और सिंपल हमारा जो जो हमारा circuit है वो सिंपल रह गया है। पीछे साइड देखता हूँ मैं इसकी, तो पीछे की साइड जो काफ़ी बढ़िया हो गया है, ठीक है। तो है इस तरह से आपकी जो है PCB यहाँ से बन के तैयार हो जाती है। अभी इसमें जो है होल्डिंग भी करेंगे अभी अभी हम इसमें, ठीक है। और इसकी कटिंग भी इसको जो है अभी अभी साफ करेंगे इसको, और इसके बाद जो थोड़ा सा और चलिए डाल देता हूँ मैं इसमें। और गाइज़ ये जो इसका ब्लैक ब्लैक रह गया है इसको जो है अभी आपको ये भी अपना सही कर देना है, क्योंकि ये जब जब तक नहीं हटेगा जब तक आपका सोल्डरिंग सोल्डरिंग जो आप इस पर करेंगे तो ये नहीं होगी। तो अभी हम जो है इसको भी हटा देंगे। सिंपल हमारा जो इसमें कॉपर की जो वायरिंग है वो बच जाएगी और सिंपल हम इसमें कंपोनेंट जो है लगा सकते हैं। गाइज अगले पार्ट में हम ये देखेंगे कि कंपोनेंट के किस कंपोनेंट को जो है किस तरह से लगाया जाता है, ठीक है। अभी होलिंग भी हम इसमें कर देंगे इसी पार्ट में, होल किस तरह से किए जाते हैं, ठीक है। बिट भी बता दूंगा आपको कितनी बड़ी बिट लानी है आपको, कहाँ से लानी है, ठीक है। तो गाइज़ फाइनली हमारी जो PCB है वो सिंपल यहाँ से रेडी हो गई है। अब आपको ये क्या करना है, अब आपको इसको तो साइड में रखना है और इस PCB को जो है थोड़ा पानी से वॉश कर लेना है, जिससे क्या होगा गाइज़ ये जो है इसका, इसको चलिए मैं इसमें रख डुबा लेता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। और अब आपको ये जो PCB का ये जो ब्लैक ब्लैक है ये भी हटा देना है। ये आप जो है चाहे हाथ से भी हटा सकते हैं, हाथ से भी हट सकता है, ठीक है। ऐसे हाथ से हटेगा नहीं, हाथ नहीं है कभी कभी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो है या तो थिनर की सहायता से हटा सकते हैं या आप इस पर जो है पेट्रोल भी डाल सकते हैं और उससे जो है सिंपली हट जाएगा सारा का सारा इसका प्रिंट, ठीक है। तो चलिए मैं जो है इसका प्रिंट हटाता हूँ, किस तरह से हटाऊँगा चलिए देखते हैं। तो गाइज़ मैं जो है इसके प्रिंट को हटाने वाला हूँ सिंपल साबुन की मदद से, ठीक है। जिस तरह से हमने जो है इस PCB को वॉश किया था उसी तरह से आप जो है साबुन से इसको हटा भी सकते हैं। चलिए मैं जो हटा के दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो वो देख सकते हैं यहाँ पे। और अब आपको जो है थोड़ा सा टाइट टाइट से कर देने। तो गाइज़ देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो प्रिंट है वो सिंपल जो ब्लैक ब्लैक था वो सारा का सारा यहाँ से हट गया है और सिंपल हमारे जो प्रिंट्स हैं वो बाकी हमारे यहाँ पे बच गए हैं। तो गाइज़ देख सकते हैं हमने हमने जो PCB को इजीली बना लिया है और इसी यही होता है इसका प्रोसेस बनाने का, कोई दिक्कत नहीं होती है। और फिर भी अगर आपको इसमें कोई दिक्कत होती है प्लीज़ कमेंट करना। अब करेंगे हम इसमें होल और देखेंगे कितने कितने एम एम के हम इसमें बिट लगाने वाले हैं, ठीक है। तो हमारी सिंपल इसका जो है ये इस तरह से हट गया है। अब मैं इसको सिंपल कर लेता हूँ वॉश और फिर दिखाता हूँ आपको कि हमारी जो PCB है वो तैयार हो गई है। तो सिंपल मैंने इसको कर लिया है सिंपल वॉश।
तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे हमारी PCB इजीली क्रिएट हो गई है। तो गाइस इस तरह से बनाई जाती है PCB. और अगर आपको ये जो प्रिंट्स हैं वो ज़्यादा छापने हैं तो गाइस आप जो है इससे कहीं और से जाके कंफर्म कर सकते हैं, क्योंकि आपको जो है इसमें थोड़ा सा टाइम तो लग जाता है, पर काफ़ी बढ़िया PCB बनती है क्वालिटी की, ठीक है, और कम खर्चे में, ठीक है। तो अब हम इसमें करते हैं होल और फिर देखते हैं कि किस तरह से होल करते हैं और कौन सी बिट लगती है और किस तरह से हम इसको होल करेंगे, अभी देखने वाले हैं आगे, ठीक है। ये है हमारी सिंपल PCB. और अब जो जो आप होल देख रहे हैं इसमें, ठीक है, जो पॉइंट्स देख रहे हैं, अब इसमें हमें जो है गाइज होल करने हैं, ठीक है। तो किस तरह से करने हैं ये गाइज देख सकते हैं यहाँ पे मेरे हाथ में जो है दो बिट हैं, एक है 1.5 mm की और दूसरी है मेरे पास यहाँ पे एक mm की। तो गाइज़ ये जो ड्रिल है आपको जहाँ पे ड्रिल मशीन मिलती है वहाँ से आपको ये जो है ईजिली मिल जाएंगी, आप जो है इनको डायरेक्ट जाके ले सकते हैं। मैंने आपको इसका इनका साइज़ जो है बता दिया है। अब आपको मैं ड्रिल कौन सी यूज़ कर रहा हूँ, आप हैंड ड्रिल भी यूज़ कर सकते हैं जो कि इतनी बड़ी आती है, ठीक है। उसको ऐसे दबाते रहो, प्रेस करते रहो तो हैंड ड्रिल उसमें जो है बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो हम जो है इस वाले ड्रिल मशीन का यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। अब मैं जो है इसमें से एक यहाँ पे लगा देता हूँ। गाइस ये वाली जो है ये बड़ी है, इसको इसमें से जो है अगर आप इसको लगाते हैं तो आप ट्रांजिस्टर, रिले, उनकी जो मोटी पिंस होती है नीचे की, वो जो है आप वहाँ से इस इस वाली से चेक कर सकते हैं। डेढ़ एम एम की जो होती है और जो यहाँ पे एक एम एम की है, इसमें आप जो है एलईडी हो गई, रेजिस्टेंस हो गई और जो छोटे छोटे ट्रांजिस्टर्स हैं वो हो गए, तो आप जो है उनको उनको यहाँ पे लगा के यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि इसका जो जो होल होगा वो जो है इसके मुताबिक होता है, तो आप जो है इस वाली को ले सकते हैं एक एम एम की। चलिए अब आपको किस तरह से लगानी है, अगर आपकी ये वाली है तो चलिए मैं लगाता हूँ एक बार इसमें, और जल्दी से मैं जो है इसको एक बार कर देता हूँ। तो गाइस सिंपल हमारी ये जो है यहाँ से लग गई है। और चलिए अब मैं जो है इसको यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ होल करना इसको, ठीक है। और आपको जो है बहुत ज़्यादा सेफ्टी से करनी है ये चीज़ें, मैंने आपको सारी चीज़ें दिखा दी है कितने एम की मैंने ये रखी है। और चलिए मैं होल करता हूँ और दिखाता हूँ आपको किस तरह से होल किए जाते हैं इसमें। तो गाइस सिंपल इस तरह से आपको जो है इसमें होल करना है, चलिए दिखाता हूँ इसमें, ठीक है। तो सिंपल इसमें जो है होल हो चुका है हमारा, देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो गाइस इस तरह से आपको सिंपल इसमें होल करने हैं, ठीक है, सारे के सारे होल करके उसके बाद जो है आपको PCB दिखाता हूँ पूरी। और किस
तो गाइस यार अब देखेंगे हम अगली वीडियो में इसमें जो है हम सोल्डर करेंगे और हम इसमें कंपोनेंट डालेंगे। तो अगली वीडियो में हम दोबारा से मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट इसका जल्दी ही आ जाएगा। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो कैसे लगी आपको प्लीज़ कमेंट करके बताना और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। तो गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग।